हेलो फ्रेंट्स वेल्कम तो मां नेक्स टुटिरियल हो तो यूज इन बिपीन ओपरेटर्स फिर्स्ट फॉल वाट इस इन ओपरेटर देन ओपरेटर अलाओ सब्सक्राइब यूज यूज इन वेर क्लॉस अगर आपको वेर क्लॉस में बहुत सारी वेल्यू स्कॉर्व फिर शॉक्ति अग्शूर्ड ना योज तो आप इन ओपर सक्ते हो प्र पूर्व नेम यूह पूण हो हो सकता है इन और उसके अंदर आप बहुत सारी वेल्यू यहां पर दे सकते हो हम यहां पर डेमो परपर्स के लिए फिर से इंप्लोई टेबल यूज करेंगे तो एक्जामपल यहां पर रहें सेलेक्ट इस्टार फ्रॉम इंप्लोई वेर आईडी को आईडी इन टूंटी थर सेलेक्ट हो जाएंगे हम यहां पर नॉट का यूज कर सेकते हैं स्टार फ्रॉम इंप्लोई वेर आईडी नॉट इन टूंटी थर्टी थर्टी नहीं है वह सारे रिकॉर्ट यहां पर स्लेक्ट हो जाएंगे हैं नौ नेक्स सेम अगें यूजिंग दी इंप्लोई टेबल इंप्लोई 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 तो हमारा जो रिजल्ट आ रहा है वो आ रहा है विशाल और विशाल सुमीत और्धी पका रहा है तो यह इस तरह से आ रहा है कि इनका आइडी जो है वो 10 और 20 तो 10 20 और 20 तो आइडी के अंदर 10 विशाल 20 सुमीत और 20 है वो दी पक्ति लिए आ रहा है नौ यहां से यूज कंप्री डिटाबेस करेंगे तो हमारे पास आइडी नेम और इडरेस फिर से एक जो डेमो टेबल हम हमारे जो टुटल के लिए यूज कर रहे हैं वो एप्लोई टेबल अंदर आइडी नेम और इडरेस सलरी और चार कॉलम हैं कि अधर there are one two three four five six seven seven rules okay now first question select name addresses address sorry wrong employ table where id in 10 10 and 20 okay so now the result is Vishal Sumit Deepak तो यहां पर आपको दिखना होगा विशाल समीत और दीपक जिनका id 10 और 20 है वो result हमें मिला है हम not भी यहां पर यूज कर सकते हैं तो मैं इसके लिए लिखना रहेगा select okay select name address from employee where id not in 10 20 okay so now the result is Sumit Sham Mahesh Monika according to a table यह जो नेम है तेन जो विशाल और दीपक और Sumit यह नाम पर पास नहीं आ रहे है Sumit MP वाला रहा है Sumit UP यहां पर नहीं आ रहा है that's okay about the in operator now again okay where is our now second thing what is between operator the between operator is used in a way clause to select a range of data between two values अगर दो वेल्यूज हमारे पास है है first value second value है तो उनके भी जो range है वो हमको select करना रहती है अगें विया using the employee table for the demo purpose यहां पर जो between कर जो syntax है काफी सिंपल है select column columns from table name कोई भी table उसे हम जितने भी column select करना है हम select करेंगे वह column जो भी column से हम specify करना चाहेंगे और उसके पात between first value और जो range हम देने वाले है between first value और the end value तो देखें यहां पर example है select start from employee where id between 10 and 30 तो 10 और 30 जी range की जो value वो select हो जाईए हम not भी इसके साथ यूज़ कर सकते है id not between 10 and 30 now the same employee table is we are using in our demo purpose point the name and address of the employee use id is between 10 and 20 तो हमने यहां पर command लिखा है select name address from employee where id between 10 and 20 तो result will be Vishal, Sumit and Deeper okay so now select start from employee हम यहां पर between operator का यूज़ करेंगे select name address from employee where id between 10 and 20 okay so it's Vishal, Sumit and Deepak जिनका id 10 और 20 की बीच में वो है Vishal, Sumit और Deepak हम यहां पर clearly लिख रहा है 10, 20 और 20 की जो result आ रहा है वो Vishal, Sumit और Deepak बिल्कुल सही result है हम यहां पर change value भी change कर सकते हैं हम यहां पर 30 और यहां चाहां 60 भी कर सकते हैं हमने 60 किया तो the result has been changed सुमीच महेश और मोनिका जो की actual बिल्कुल सही result है हम यहां पर not operator भी करते हैं तो हमें बिल्कुल इससे विष्णा करने रहेगा id not between 30 and 60 जो id 30 और 60 की बीच में नहीं है वो result हमें मिल रहा है 30 और 60 की लिए हमें Sumit शाम महेश मोनिका रहा था और ऐसे नाम जो 30 और 60 की बीच में नहीं है तो वो Vishal, Sumit और Deepak है so that is all about our tutorial thanks for watching please subscribe my channel for further tutorials thank you very much